नमस्कार वनिन्या हिंदी में आपका स्वागत है मैं हूँ शिकाथूरिया हर साल 26 सितंबर को विशु गर्ब निरोधक दिवस मना जाता है जिनकी शिरुआत पहली बार साल 2007 में हुई थी WHO समेत कई अंतराश्री, सरकारी और गैर सरकारी संगठन गर्ब निरोधक परिवार नियोजन और महिलाओं की सेहत के बारे में लोगों के बीच जागुपता बढ़ाने के लिए विशु गर्ब निरोधक दिवस को मनाने का उदेशे आज की युवापीडी को यौन जागुपता की जानकारी देना है लोगों को समय समय पर कारिक्रम कर जानकारी दी जाती है युवापीडी को गर्ब निरोधक के उपायों के बारे में भी बताया जाता है इस कारिक्रम में लोगों को गर्ब धारन के बचाव के बारे में बताया जाता है अब तो दुनिया भर में कई तरह के गर्ब निरोधक तरीके उपलब्ध हैं जिनमें कंडॉम, मौकिक गर्ब निरोधक गोलियां, अंतर गर्भाश्य उपकरण या IUD और इंजेक्शन के जरीए दिये जाने वाले गर्ब निरोधक शामिल हैं इतना ही ने विज्यानिक तो अब एक महिने में एक बार ली जाने वाली मौकिक गर्ब निरोधक गोली का भी विकास करने में जुटी हैं, जो महिलाओं के स्वास्ते में बड़ा बदलाव ला सकती हैं इतना सब होने के बावजूद अब भी यौन स्वास्ते, प्रजनन स्वास्ते और गर्ब निरोधक के उपायों को लेकर लोगों के बीच चानकारी की कमी है भारत में WCD इसके लिए काम करती है, जो प्रजनन और यौन स्वास्ते के शेत्र में कुछ NGO और अस्पतारों की मदद से काम करती है शेहरों नहीं गावों तक लोगों को इसके बारे में जानकारी दी जाती है WCD रिपोर्ट के मुताबिक महिला वंबाल विकास मंत्राले आंक्रों के मुताबिक भारत के 21 राज्यों में 94.5 फीसदी विवाहित महिलाओं को गर्ब निरोधक के उपायों और इसके इसके इस्तेमाल के बारे में जानकारी ही नहीं है लेकिन जानकारी होने के बावजूद सिर्फ 50 फीसदी महिलाएं ही इन उपायों का इस्तेमाल करती है और 44 फीसदी महिलाएं जो विवाहित है और उन्हें इसके बारे में पता है बावजुदिस के ये महिलाएं इन उपायों को नहीं अपनाती है इस खबर में फिलाल इतना ही, तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहें One India Hindi के साथ